नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। लुधियाना में होजरी मालिक और हिंदू नेता ऋषभ कनौजिया निवासी न्यू विष्णुपुरी ने एसीपी पर केस वापस लेने के लिए धमकी देने का आरोप लगाया है। ऋषभ ने बताया कि पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों ने उन्हें पंजाब पुलिस अकादमी फिल्लौर में अवैध हिरासत में रखकर पीटा था। उन सभी पुलिस अधिकारियों के खिलाफ हाईकोर्ट में उन्होंने केस किया हुआ है। पीड़ित के अनुसार अब इसी केस को वापस लेने के लिए लुधियाना का एक एसीपी सहायक पुलिस आयुक्त रैंक का अधिकारी उसे धमका रहा है। एसीपी उसे फोन पर धमकियां दे रहा है। कनौजिया ने पुलिस कमिश्नर मनदीप सिंह सिद्धू को शिकायत दर्ज करवाई है, जिसकी जांच सीपी ने अतिरिक्त पुलिस उपायुक्त रुपिंदर कौर सरा को सौंपी है। पीड़ित ने शिकायत के साथ एसीपी की वॉइस रिकॉर्डिंग और कॉल हिस्ट्री समेत सभी सबूत जमा किए हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने पुलिस महानिदेशक गौरव यादव, पुलिस आयुक्त मनदीप सिंह सिद्धू और लुधियाना पुलिस के अन्य अधिकारियों को कार्रवाई नहीं करने और जवाब दाखिल नहीं करने के लिए अदालत की अवमानना का नोटिस जारी किया था। इस मामले की अगली सुनवाई तीन अगस्त को है। इस कारण एसीपी उस पर दबाव बना रहे हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।